लखनऊ कोर्ट परिसर में मुख्तार अंसारी के खास शूटर संजीव महेश्वरी उर्फ जीवा की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। आरोपी 19 साल के विजय ने संजीव पर ताबड़तोड़ कई राउंड फायरिंग की। इस हमले में आरोपी के अलावा वहाँ मौजूद डेढ़ साल की एक बच्ची और पुलिसकर्मी भी गोली लगने से घायल हो गए थे, जिनको इलाज के लिए आनन फानन में केजीएमयू में भर्ती कराया गया था। जिसके बाद डेढ़ साल की बच्ची से CM yogi adityanath ने केजीएमयू पहुंचकर आज मुलाकात की। केजीएमयू में जब CM Yogi चिल्ड्रन वार्ड में भर्ती मासूम बच्ची से मिलने पहुँचे तो उसके सिर पर हाथ फेरा, साथ ही उसे चॉकलेट भी दी। CM Yogi ने डॉक्टरों से बच्ची का हालचाल जाना, साथ ही परिवार से मुलाकात कर हर संभव मदद का भरोसा भी दिया। इस दौरान CM Yogi के साथ डीजीपी, एडीजी जोन और लखनऊ के जिलाधिकारी मौजूद रहे। वहीं मुलाकात के बाद लखनऊ के जिलाधिकारी सूर्यपाल गंगवार ने बताया कि बच्चे की हालत स्थिर है और उसे बेहतर से बेहतर इलाज उपलब्ध कराया जा रहा है।
कल एक बच्ची को गोली लगी थी, उसमें उसका यहाँ पर उपचार चल रहा था। माननीय मुख्यमंत्री जी आज सुबह उसको देखने के लिए आए थे और उन्होंने यहाँ केजीएमयू प्रशासन के लिए निर्देश दिया है, यहाँ डॉक्टर्स के लिए निर्देश दिया है कि उसके जितनी अच्छी व्यवस्था हो सकती है, जितना अच्छा चिकित्सीय सुविधा उपलब्ध करा सकते हैं वो हम लोगों को कराना है और उसकी स्थिति इस समय स्टेबल है।
हत्याकांड के बाद योगी सरकार ने तत्काल मामले की जाँच के लिए एसआईटी टीम का गठन कर दिया था और सात दिन के भीतर रिपोर्ट सौंपने के भी आदेश दे दिए थे, जिसके बाद घटनास्थल पर जाँच पड़ताल की गई और जिस रिवॉल्वर से संजीव जीवा की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी उसको भी कब्जे में लेकर बैलिस्टिक जाँच के लिए भेज दिया गया था। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Samachar.